Well, Bigg Boss OTT season two अब बहुत जल्द शुरू होने जा रहा है और ऑलरेडी कंटेस्टेंट्स बनने के लिए कई सारे Celebrities को अप्रोच करते हुए फिलहाल शो के मेकर्स दिखाई दे रहे हैं। अब इसी बीच एक बहुत बड़ी चीज़ सामने आ रही है, जहां पर मैंने आपको पहले भी अपडेट किया था कि कॉफ़ी विद करण की जो है शूटिंग शुरू होने वाली है उसी वक्त जब आ, बात हो रही है Bigg Boss OTT की, तो जिसके चलते Bigg Boss OTT में से और कॉफ़ी विद करण में से किसी एक को चूज़ करना था, तो ऑब्वियसली करण जौहर ने जो है कॉफ़ी विद करण को ही चूज़ किया है, जिसके चलते अब यहाँ पे होस्ट की जगह जो है खाली है। होस्ट कौन अब होगा, इस तरीके से सवाल उठते हुए नजर आ रहे हैं। वेल, अब आपको बता दें कि तेजस्वी करण का आखिर क्या रोल हो सकता है इस शो में। देख रहे हैं आप Fifafooz, मैं हूं आपकी होस्ट एंड दोस्त वेदांगी कर्णिक। वेल, आपको बता दें सबसे पहले जब करण जौहर ने अपने डेट्स बिजी है इस तरीके से बात बता दी, उसके बाद जो है इस शो को होस्ट करने के लिए ऐसी खबरें सामने आई कि आसिम रियाज को और शहनाज गिल को अप्रोच किया गया और उसी के साथ साथ जहां पे उनका नाम सामने आ ही रहा था, उसी के साथ साथ तेजरन का नाम भी सामने आते हुए नजर आ रहा है कि तेजस्वी और करण इन दोनों को भी अप्रोच किया गया है इस शो को होस्ट करने के लिए। Bigg Boss सीजन 15 से ये दोनों इट कपल बन चुके हैं, पावर कपल बन चुके हैं, जहां कहीं भी जाते हैं पैपराजी फैंस उनके ठीक पीछे होते हैं। और अगर बता दें सोशल मीडिया पे आए दिन दोनों आप जानते ही हैं किस तरीके से ट्रेंड करते हैं, किस तरीके से इन्हें सोशल मीडिया से प्यार मिलता हुआ हमें हमेशा ही दिखाई देता है। और इस सब के बीच तेजस्वी का शो जो है मीनवाइल नागिन सिक्स जो है वो भी तब तक वाइंड अप हो जाएगा, इस तरीके से भी खबरें आ रही हैं। और साथ ही साथ अगर बात करें KaranKundrra की, तो KaranKundrra का डांस दीवाने जूनियर्स भी ऑलमोस्ट वो टाइम तक खत्म होने आएगा, जिसके चलते अब करण तेजस्वी दोनों के डेट्स फ्री और अवेलेबल हो सकते हैं, जिसके चलते इन दोनों को भी अभी अप्रोच कर दिया गया है for hosting Bigg Boss OTT season two. अब देखना ये होगा कि क्या ये ऑफर ये दोनों एक्सेप्ट करेंगे या नहीं। क्या कुछ आपको लग रहा? ऑलरेडी हमने KaranKundrra के होस्टिंग स्किल्स एज जेलर देखे हैं, जो सिमिलर वे में था Bigg Boss के, जहाँ पे you know वहाँ पे करण आते थे, उनके साथ टास्क भी कराते थे, साथ ही साथ उनकी गलतियाँ जो है उन्हें पॉइंट आउट करके बताते थे, गलतियाँ कैसे सुधारे, गाइड करते थे। और ये गाइडेंस जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है। होस्ट जो होता है शो का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है और इसी के चलते आ, कहीं ना कहीं करण एक बेस्ट फिट भी नज़र आता है when it comes to hosting. And हमने वार्डन तेजस्वी को भी लॉकअप के फिनाले के एपिसोड के एक दिन पहले देखा था, जहां पे उनकी भी होस्टिंग स्किल्स सामने आई थी, उनकी भी गाइडिंग स्किल्स सामने आई थी। और वैसे भी लोगों को तेजस्वी करण को एक साथ देखने के लिए हमेशा ही खुशी होती है, हमेशा ही एक्साइटमेंट होती है। तो अगर तेजस्वी करण ये शो को होस्ट करने के लिए हाँ कह देते हैं तो डेफिनेटली ये शो की जो रेटिंग होगी, जो रैंकिंग होगी, वो एकदम ऊपर जाएगी, इसमें कोई भी दो राय नहीं। क्या कुछ है आपको कहना है इस पर? Do let me know in the comments. I see you guys soon.